क्या आपको भी किसी ने कहा है कि आप नैतिक नहीं हैं, आप ये काम गलत कर रहे हैं, ये काम सही कर रहे हैं, और ये सब बातें तय कैसे होती हैं? तो आज हम जानने की कोशिश करते हैं ethics के बारे में, नैतिकता के बारे में। क्या होती है नैतिकता, कौन से अप्रोचेज होते हैं, और भी बहुत सारी बातें, क्यों ज़रूरत है सोसाइटी को, व्यक्तिगत तौर पे भी आपको क्यों ज़रूरत है ethics की, उन सारी बातों को जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले जब भी किसी टर्म को आप समझने की कोशिश करें, कोशिश करें कि उसे डिफाइन करें। डिफाइन करने का मतलब है कि जब भी हम ethics की बातें करते हैं, नैतिकता की बातें करते हैं, तो उसमें दो तीन बातें हैं। पहली बात है कि उसकी Definition क्या है। मतलब ये है कि जब भी हम ethics की बात करेंगे, वो बताता है कि सही क्या है, गलत क्या है, किसी भी मुद्दे पे। वो बताता है अच्छा क्या है, बुरा क्या है। वो बताता है कि क्या गुण में काउंट होगा, क्या अवगुण में काउंट होगा। आज से 500 साल पहले शायद जाति व्यवस्था को मानना या भेदभाव करना बहुत लोगों के गुण के तौर पे लोग कंसीडर करते रहे होंगे, लेकिन आज के दौर पे ऐसा शायद नहीं है। आज वो अवगुण में काउंट होता है। तो ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो धीरे धीरे करके इवॉल्व होते हैं। तो ओवरऑल ethics का मतलब है कि ऐसा कुछ जो आपको नैतिकता बताता है, बताता है कि क्या गलत है, क्या सही है, और उसके आगे की बहुत सारी बातें हैं। ये अलग अलग लेवल पे हम देख सकते हैं। पहला है सोसाइटी लेवल पे, व्यक्तिगत लेवल पे, फिर दूसरा सोसाइटल लेवल पे, फिर आप नेशन लेवल पे देख सकते हैं, इंटरनेशनल लेवल पे देख सकते हैं। वो अलग अलग लेवल देखने के होंगे। फिर एक सवाल आता है कि कौन-कौन से अप्रोचेज हैं जिसके माध्यम से हम ये देख सकते हैं या समझ सकते हैं। पहला अप्रोच जो है उसे हम बोलते हैं डी ऑन्टोलॉजिकल अप्रोच। दूसरा अप्रोच जो होता है उसे हम कॉन्सिक्वेंसलिस्ट अप्रोच बोलते हैं, डिटेल से बताया जाएगा। तीसरा अप्रोच जो होता है उसे हम बोलते हैं वर्च्यू ethics या वर्चुअस अप्रोच। चौथा जो अप्रोच है वो है केयर ethics के बारे में। तो इन चारों अप्रोचेस को जानने की कोशिश करेंगे, फिर हमें क्यों ज़रूरत है वो जानने की कोशिश करेंगे। तो जब भी हम डी ऑन्टोलॉजिकल की बात करते हैं, मतलब है कि कुछ काम इसलिए सही गलत होते हैं क्योंकि उनमें सही तरीके से काम किया गया है। जैसे गांधी जी कहते हैं कि किसी भी गलत तरीके से कोई सही काम नहीं किया जा सकता। तो जब भी आप जो प्रोसेस है उस पर फोकस करें, जैसे किसी भी मुद्दे पे आप ले लीजिए कि जो भी सही प्रक्रिया फॉलो की जाएगी तब जो काम होगा वो नैतिक होगा, अगर सही प्रक्रिया फॉलो नहीं की गई तो वो अनैतिक हो जाएगा। अब इस ethics की शुरुआत होती है, इमैनुअल कांट होते हैं एक थिंकर जिनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। उनका ये कहना है कि भाई कुछ यूनिवर्सल ethics होते हैं, मतलब आपको वही काम करने हैं जो आप दूसरा इंसान भी आपके साथ करे तो आपको बुरा ना लगे, और उस काम को अगर यूनिवर्सल कर दिया जाए तब भी आपको बुरा ना लगे। कहने का मतलब है अगर आप कहते हैं कि झूठ बोलना सही है तो क्या हर इंसान झूठ बोलना लग जाएगा तब ये बात सही होगी, या कोई और आपसे झूठ बोलेगा तब ये बात सही होगी? तो ये वाला प्रश्न जो होता है उसे हम डी ऑन्टोलॉजिकल अप्रोच बोलते हैं। दूसरा जो अप्रोच है वो है कॉन्सिक्वेंसलिस्ट, उसको बहुत बार लोग यूटिलिटेरियन या उपयोगितावाद भी बोलते हैं, जो इस बात पर निर्भर करता है कि कोई भी काम सही या गलत इस आधार पे तय होगा कि उसका रिजल्ट क्या है, क्या उससे ज़्यादातर लोगों का भला होता है, कम लोगों का भला होता है। पॉलिसी मेकिंग में, स्टेट के डिसीजन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है और बहुत समय तक ये हावी भी रहा है। इसके जो मेन थिंकर हैं वो जेरेमी बेंथम हैं, जिन्होंने यूटिलिटी और फिलोसफिकल कैलकुलस करके कॉन्सेप्ट दिए हैं कि कैसे आप मेजर करते हैं इन चीज़ों को, कैसे जानते हैं। अब आता है तीसरा अप्रोच। तीसरा अप्रोच जो है वो बात करेगा वर्च्यू ethics की। वर्च्यू ethics का मतलब है कि देखो रिजल्ट भी डिफाइन नहीं करेगा, प्रोसेस भी डिफाइन नहीं करेगा। डिफाइन इस बात से होगा कि कोई काम एथिकल है या अनएथिकल है, कि जो इंसान कर रहा है वो वर्चुअस है कि नहीं है, उसके अंदर उसने गुण वाली चीज़ें करी हैं कि नहीं है। तो वो काफ़ी इंटरनल है कि कोई व्यक्ति सही है तो हमेशा वो कोशिश करेगा कि वो सही काम करे, वो रिजल्ट से प्रभावित नहीं होगा, वो प्रोसेस से प्रभावित नहीं होगा। जैसे कुछ लोग होते हैं कि कुछ, जैसे सत्यवादी हरिश्चंद्र का एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो उनको सच बोलना उनका गुण था, तो उन्होंने रिजल्ट की परवाह नहीं की कि उनके बेटे को क्या होगा, क्या रिजल्ट होगा, उसके बियॉन्ड उन्होंने जाके अपने गुण के हिसाब से बिहेव करा। अब इन सब के अपने अपने क्रिटिक हैं, डिऑन्टोलॉजिकल के भी क्रिटिक हैं, वर्च्यू के भी क्रिटिक हैं, कॉन्सिक्वेंसलिस्ट या जो उपयोगितावाद है उसके भी क्रिटिक हैं। चौथा जो अप्रोच बहुत कम लोग यूज करते हैं वो केयर ethics का है। उसमें कोर में वर्च्यू नहीं है, कोर में कॉन्सिक्वेंस नहीं है, कोर में प्रोसेस नहीं है, उसमें कोर में है इंटरपर्सनल रिलेशन कि एक इंसान दूसरे इंसान से कैसे रिश्ता बनाता है, कैसे समझता है, और उसके बीच में कोर है फेमिनिज्म। बहुत बार इससे लिंक करते हैं लोग, आ, महिलाओं का जो पर्सपेक्टिव होता है उससे भी लिंक करने की कोशिश करते हैं। तो ये चार मेजर अप्रोचेस हैं जो आपको देखने को कहते हैं कि किसी भी काम को अगर गलत सही ठहराना चाहते हैं आप किसी भी मुद्दे को लेकर, इन चार अप्रोचेस से आप देखेंगे तो आपको एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव मिल जाएगा। तो ये तो बातें हुई ethics है क्या, ethics के कैसे अप्रोचेस होते हैं। आप जानने की कोशिश करते हैं कि ethics की ज़रूरत क्या है। क्या आप किसी ऐसे इंसान के साथ रहना चाहते हैं जो एथिकल नहीं है? क्या किसी ऐसी सोसाइटी में रहना चाहते हैं जहाँ ethics का बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं है? और कोई भी सरकार, इस जितने भी स्कूल हैं, ये सब क्यों इतना ethics प्रमोट करना चाहते हैं? तो व्यक्तिगत लेवल पे अगर देखें तो ethics कहीं ना कहीं आपको सही गलत का आकलन करना बताता है कि कोई काम सही है गलत है, और उससे आप खुद के बारे में जान पाते हैं कि किसी भी मुद्दे पे आप कैसे सोचते हैं, कैसे नहीं सोचते हैं, क्या चीज़ें आपसे समझिए कि नॉनवेज खाने को लेके है, एनिमल राइट्स के बारे में है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें आप करते हैं। तो उसके बारे में आप अपने व्यक्तिगत लेवल पे आप जान सकते हैं कि भाई ये चीज़ें सही हैं, ये गलत हैं, ऐसी बहुत सारी बातें जान सकते हैं। अब दूसरी बात आती है सोसाइटी लेवल पे। सोसाइटी लेवल पे कुछ काम गलत माने जाते हैं, कुछ काम सही माने जाते हैं। अब ये हम सोसाइटी की बात कर रहे हैं, लीगल की बात नहीं कर रहे हैं। कानूनी रूप से गलत सही वो अलग चीज़ है, लेकिन नैतिक रूप से गलत है सही है वो अलग चीज़ है। तो सोसाइटी कुछ कामों को गलत मानती है, जैसे बहुत समय तक लोगों ने इंटरकास्ट मैरिज को गलत माना, तो वो सोसाइटी के स्टैंडर्ड हैं सही गलत के। व्यक्तिगत रूप से आप अलग चीज़ों पर यकीन कर सकते हैं, लेकिन सोसाइटी उन चीज़ों को मानती है। बहुत समय तक दहेज को लेकर अलग अंडरस्टैंडिंग है, नैतिकता और भी डोमेन में आप देखें कि एनिमल के बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में, जितनी भी चीज़ें आप जान सकते हैं उन सारी चीज़ों को देखने की कोशिश करें। वहाँ भी सोसाइटी का एक स्टैंडर्ड होता है, तो सोसाइटी का स्टैंडर्ड चेंज भी होता है, सोसाइटी का ethics भी चेंज होता है। एक समय पे कुछ ethics होता है, दो साल बाद, पाँच साल बाद, दस साल बाद अलग बदलते हैं, और उसमें कानून का भी योगदान होता है। तीसरे लेवल पे हम देखें तो कानूनी जो नैतिकता है, जो लीगल मोरालिटी की बात करें, लीगैलिटी की बात करें, तो उसमें कानून जो बनते हैं वो भी बहुत बार सोसाइटी से प्रभावित होते हैं, बहुत बार कानून से सोसाइटी प्रभावित होती है। तो इन लेवल पे भी हम ethics की ज़रूरत होती है, क्योंकि ethics नहीं होगा तो कानून क्या बचाने के लिए बनाया जाएगा। कुछ जब वैल्यूज़ होंगी तभी तो हम बनाने की कोशिश करते हैं कि भाई हम ऐसा कानून बनाएंगे जहाँ पे गौ हत्या नहीं होती, हम ऐसा कानून बनाएंगे जहाँ पे गाँव बेहतर तरीके से हों, हम ऐसा कानून बनाएंगे जहाँ महिलाएं सुरक्षित हों, महिलाओं को फ्रीडम हो। तो ये सब ethics की बातें हैं कि आपकी वैल्यू होंगे और उसी वैल्यू का पालन करने के लिए आप कानून बनाएंगे। फिर इंटरनेशनल लेवल पे कुछ वैल्यू हैं, पीस के बारे में जैसे हैं, या आ, कैसे डिप्लोमेसी होगी, एक देश दूसरे देश पे कैसे वो करेगा, सिविलियंस को क्या वार में शामिल करना चाहिए या उनके ऊपर अटैक करना चाहिए, ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं जो इंटरनेशनल ethics के अंदर आते हैं।
तो ये तो बातें हुई कि हमें ethics क्यों जानना है। व्यक्तिगत रूप से आपके पास रीजन है, सोसाइटी, इंटरनेशनल, हर जगह आपके पास रीजन है कि ethics आपको क्यों पढ़ना है। और अगर ब्रांचेज की ethics की बात करें तो इन्हीं चीज़ों को आप ब्रांचेज में बांट सकते हैं, जहाँ पे आप मेटा ethics भी जोड़ते हैं, ethics भी जोड़ते हैं। तो ऐसे बहुत सारे सवालों के जवाब धीरे धीरे करके आपको पूरी ethics सीरीज में मिलेगा, जहाँ पे जितने भी टॉपिक हैं ethics से रिलेटेड, ethics क्या है, मोरालिटी क्या है, वैल्यू क्या है, ये सारे टॉपिक कवर किए जाएंगे। ऐसे सिंपल वीडियो।